पाकिस्तान ने जीत के साथ किया वर्ल्ड कप का आगाज, श्रीलंका को रोमांचक मैच में 31 रन से रौंदा। पाकिस्तान ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में श्रीलंका को 31 रन से हराया। पाकिस्तान की टीम 20 ओवर में 116 रन पर आउट हो गई। स्पिनरों के उत्कृष्ट प्रदर्शन ने श्रीलंका को 85 रनों पर पाकिस्तान ने रोक दिया। कप्तान फातिमा सना ने 30 रन बनाए और दो विकेट लिए। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर उसे ऑन कर लें, ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए यह बताएं कि आप वीडियो कहां से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको थैंक्स बोल सकूं। साथ ही साथ फेसबुक पेज पर देख रहे फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर करते हुए कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं, ताकि आपको भी मैं थैंक्स बोल सकूं। वीडियो को लाइक एवं शेयर करने से आपका कुछ नहीं जाता और हमें यह मालूम चलता है कि हमारी वीडियो कहां कहां देखी जा रही है। साथ ही साथ इससे हमारा हौसला बढ़ता है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक पर। कप्तान फातिमा सना के ऑलराउंड खेल और स्पिनरों के उत्कृष्ट प्रदर्शन से पाकिस्तान ने श्रीलंका को गुरुवार को 31 रन से हरा दिया। इसी के साथ पाकिस्तान ने महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में अपने अभियान का शानदार आगाज किया। पाकिस्तान की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवर में 116 रन पर आउट हो गई, लेकिन उसके स्पिनरों ने श्रीलंका के लिए यह स्कोर भी पहाड़ जैसा बना दिया, जिसकी टीम 9 विकेट पर 85 रन ही बना पाई। पाकिस्तान की टीम अगर तिहरे अंक में पहुंच सकी तो उसका श्रेय कप्तान फातिमा सना को जाता है, जिन्होंने 20 गेंद पर 30 रन की पारी खेली। मध्यम गति से गेंदबाजी करने वाली फातिमा ने इसके बाद 10 रन देकर 2 विकेट लिए। बाएं हाथ की स्पिनर सादिया इकबाल उनकी सबसे सफल गेंदबाज रही। उन्होंने 4 ओवर में 17 रन देकर 3 विकेट लिए। उन्हें बाएं हाथ की स्पिनर नशरा संधू 15 रन देकर 2 विकेट और ऑफ स्पिनर अमाइमा सोहेल 17 रन देकर 2 विकेट का भी अच्छा साथ मिला। इससे पहले श्रीलंका की स्पिनरों ने भी अनुकूल परिस्थितियों में अच्छा प्रदर्शन किया।
उसकी तरफ से बाएं हाथ की स्पिनर सुगंधिका कुमारी 19 रन देकर तीन विकेट ने शीर्ष क्रम, ऑफ स्पिनर चमारी अटापट्टू 18 रन देकर तीन विकेट ने मध्य क्रम और मध्यम गति की गेंदबाज उदेशिका प्रबोधिनी 20 रन देकर तीन विकेट में निचले क्रम को समेटने में अहम भूमिका निभाई। कप्तान अटापट्टू हालांकि बल्लेबाजी में कोई कमाल नहीं दिखा पाई और केवल छह रन बनाकर पेवेलियन लौट गई। श्रीलंका ने पावर प्ले में 26 रन बनाए और इस बीच हर्षिता समरविक्रमा शून्य सात का विकेट भी गंवाया। अमाइमा सोहेल ने उन्हें बोल्ड करने के बाद नई बल्लेबाज हंसिका परेरा शून्य आठ की गिल्लियां भी बिखेरी। श्रीलंका की टीम 10 ओवर के बाद तीन विकेट पर 44 रन बनाकर संघर्ष कर रही थी। सलामी बल्लेबाज विश्पी गुणरत्ने ने तेरहवें ओवर तक एक छोर संभाले रखा, लेकिन वह अपेक्षित तेजी से रन नहीं बना पाई, जिससे टीम पर दबाव बढ़ा। उन्होंने 34 गेंद पर 20 रन बनाए, जिसमें एक चौका शामिल है। नीलाक्षी डिसिल्वा 22 श्रीलंका की तरफ से दोहरे अंक में पहुंचने वाली दूसरी बल्लेबाज थी। इससे पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने के लिए उतरी पाकिस्तान की टीम को श्रीलंका के स्पिन आक्रमण के सामने शुरू से ही संघर्ष करना पड़ा। उसने पावरप्ले में ही शीर्ष क्रम की तीनों बल्लेबाज गुल फिरोजा शून्य दो, मुनीबा अली ग्यारह और सिदरा अमीन बारह के विकेट गंवा दिए। इस बीच पाकिस्तान ने बत्तीस रन बनाए। अनुभवी निदा डार तेईस ने अमाइमा सोहेल अठारह के साथ मिलकर पारी संवारने का प्रयास किया, लेकिन इनके बीच चौथे विकेट के लिए 25 रन की साझेदारी टूटने के बाद पाकिस्तान का मध्यक्रम लड़खड़ा गया। ऐसे में फातिमा सना ने जिम्मेदारी संभाली। उन्होंने दूसरे छोर से पर्याप्त सहयोग नहीं मिलने के बावजूद कुछ करारे शॉट लगाकर पाकिस्तान को सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचाया। फातिमा ने अपनी पारी में तीन चौके और एक छक्का लगाया।